Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही डिलीशियस suji Rasmalai, हमेशा की तरह बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करती हूँ। तो इसके लिए मैंने एक पैन को गरम कर लिया है। इसमें मैंने डाला एक छोटा चम्मच घी और एक कप सूजी। आंच को मैंने बिल्कुल एक धीमा रखा है और एक मिनट हम सूजी को अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए सूजी को मैंने रोस्ट कर लिया। अब इसमें जाएगा दो कप फुल क्रीम दूध। तो अभी मैंने एक ही कप डाला है। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर ले रही हूँ, नहीं तो इसमें बहुत जल्दी लम्स बनते हैं। ये मैंने दूसरा कप भी डाल दिया है और दो चम्मच मैंने इसमें डाला है चीनी। अब धीमी आंच पर इसे आराम से पकाना है। धीरे धीरे सूजी डो के फॉर्म में आने लगेंगे। तो ये देखिए सूजी का डो बनकर तैयार है। इसे रख देती हूँ ठंडा होने के लिए। तो चलिए अब रबड़ी की तैयारी करती हूँ। तो इसके लिए मैंने 700 ग्राम फुल क्रीम दूध लिया है। इसमें मैंने डाला दो हरी इलायची और चार छोटा चम्मच से मैं इसमें चीनी डाल रही हूँ। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम कर लें। चार चम्मच चीनी में ये एकदम स्टैंडर्ड मीठा हो जाएगा। तो ये देखिए चार चम्मच मैंने इसमें चीनी डाला है और वन पिंच मैं इसमें डाल रही हूँ फूड कलर, जो ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें या स्किप कर दें। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। अब मीडियम आंच पर दूध को गाढ़ा होने के लिए रख देना है। अब चलिए सूजी जो मैंने तैयार करके रखा है यह हल्का ठंडा हो गया है। इसे हल्के हाथों से एक बार फिर से मिक्स कर लें। हाथों में घी या फिर कुकिंग ऑयल लगा के छोटी छोटी टिकिया या बॉल्स बना लें। मैं इसे टिकिया की शेप में इस तरह से बना रही हूँ। ये देखिए ये बहुत ईज़िली बन जाते हैं। तो इसी तरह से देखिए मैंने सभी टिक्के को तैयार कर लिया है। अब दूध में मैंने डाला है थोड़ा सा कटा हुआ बादाम। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। अब आंच को तेज़ कर देना है। तो अब देखिए तेज़ आंच पर दूध में अच्छा सा बॉयल आ गया है। अब धीरे धीरे एक एक टिकिया इसमें डालना है। एक साथ जब सारी टिकिया को डालेंगे तो बॉयल जो है वो बंद हो जाएगा, इसलिए धीरे धीरे एक एक करके सभी टिकिया को डालें। इसका बॉयल रुकना नहीं चाहिए। आप चाहें तो इसे हल्के हाथों से इस तरह से चला भी सकते हैं। आँच को मैंने एकदम फुल रखा है। चार पाँच मिनट इसे फुल आंच पे पकाना है। तो आप क्या देखेंगे कि धीरे धीरे सभी टिकिया जो है वो पकने के बाद हल्की हो जाएगी और ऊपर तैरने लगेगी। तो ये देखिए सभी टिकिया ऊपर नज़र आने लगी है, तैरने लगी है। तो suji Rasmalai जो है वो अंदर से बन के एकदम हल्की हो गई है। अब इसके दूध को और गाढ़ा और मलाईदार बनाने के लिए मैंने इसमें एक चम्मच कस्टर्ड पाउडर को घोल के रखा था, उसे डाल दिया। अब फिर से मैं इसे एक से दो मिनट कस्टर्ड पाउडर के साथ पका लूँगी।
इससे दूध एकदम rasmalai की तरह गाढ़ा और बढ़िया हो जाएगा। तो ये देखिए एकदम rasmalai की जैसा दूध हमारा तैयार है। तो अब आँच से मैंने उतार लिया है। अब इसके टेम्परेचर को नॉर्मल होने के बाद आप चाहें तो इसे फ्रीज़ कर लें। बहुत ही डिलीशियस suji rasmalai बनकर तैयार है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करें। हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है अपना फीडबैक ज़रूर दें। रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching.